देखिए, इसमें ये बिल्कुल हकीकत है कि रो खन्ना है कैलिफोर्निया से कांग्रेसमैन, वो लीड कर रहे हैं। यहाँ पे मैं इसका बैकग्राउंड बताना चाहूंगा। यहाँ पे यू एस कांग्रेस के अंदर एक इंडियन जो काकस है उसको पांच कांग्रेसमैन जो इंडियन है उन्होंने उसको फॉर्म किया, उसका नाम है समोसा काकस। तो उन्होंने ये प्रोग्राम बनाया है कि पंद्रह अगस्त को वो यहां से एक डेलीगेशन लेके भारत जाएंगे। इस वक्त आपकी फॉरेन पॉलिसी ये है कि जहां से आपको पैसे मिलते हैं आप उसके साथ होते हैं। अगर आपको I am F पैसे दे दे तो आप I am F के साथ हैं, अगर सी पैक वाले आपको पैसे दिखा दें तो आप सी पैक वालों के साथ हैं। और ये ज्यादती है मेरे ख्याल में, लेकिन इसमें बैलेंस होना जरूरी है। एक तो सबसे बड़ी बात यह है कि वहां पे जमहूरियत का पहिया कभी रोका ही नहीं है, और दूसरा हाइब्रिड सिस्टम्स नहीं है, और तीसरा अभी सबसे बड़ा तड़का जो लगाया गया है वो नेशनलिज्म का है। वो मोदी साहब ने टीका लगाया है, उन्होंने प्राइड दी है उनको। जब प्राइड आ जाती है, लोग अपने मुल्क से मोहब्बत शुरू कर देते हैं, तो वो वो मुल्क राइज करना शुरू कर देते
बिल्कुल। इससे भी पूछे कि pakistan में कौन सी ऐसी चीज है, तो वो कहते हैं जज्बा बहुत ज्यादा है। <laughs>
हैं। चलो साहब, मैं डिसएग्री करूंगा, उस जज्बे से रोटियां नहीं मिलती, उस जज्बे से तरक्की नहीं होती। जज्बा या तो फिर करके दिखाएं। मैं अफसोस के साथ ये कहूंगा कि मैं भी pakistani हूं, उसी मुल्क से आया हूं, एक खालिस दूध का गिलास pakistan में से नहीं ढूंढा जा सकता इस वक्त। आपके हालात ये हैं।
हमारे यहाँ पे जो पेपर्स मौजूद होते हैं, हमारे यहाँ पे जो उनसे ऑफिस के अंदर जो सिस्टम होता है वो सारा गोरे का बनाया हुआ सिस्टम आज भी चल रहा है।
देखिए, इसमें ये बिल्कुल हकीकत है कि रो खन्ना है कैलिफोर्निया से कांग्रेसमैन, वो लीड कर रहे हैं। यहाँ पे मैं इसका बैकग्राउंड बताना चाहूंगा। यहाँ पे यू एस कांग्रेस के अंदर एक इंडियन जो काकस है उसको पांच कांग्रेसमैन जो इंडियन है उन्होंने उसको फॉर्म किया, उसका नाम है समोसा काकस। तो उन्होंने ये प्रोग्राम बनाया है कि पंद्रह अगस्त को वो यहां से एक डेलीगेशन लेके भारत जाएंगे और उसके हवाले से वो वहां पे जाके सेलिब्रेशन होगी। और, और उसमें कई रिपब्लिकन कांग्रेसमैन भी जा रहे हैं, क्योंकि इस वक्त जो पांच डेमोक्रेट, जो पांच इंडियन डिसेंट के कांग्रेसमैन है, सारे के सारे वो डेमोक्रेट पार्टी से हैं। अब उसमें ये बताना चाहूंगा कि it's a big thing कि यहाँ से जो अमेरिकन लॉ मेकर्स हैं, they are going to India to celebrate Independence Day. America के अंदर उसको उसको एक एक डेट डिक्लेयर किया जा सकता है, लेकिन ज्यादातर अगर देखा जाए यहाँ फोर्थ ऑफ जुलाई जो है अमेरिका का इंडिपेंडेंस डे है, उस पे ही ज्यादा जोर होता है। इस वक्त इसमें कोई शक शुबा नहीं है कि भारत के और अमेरिका के relationship they are at the highest level. उसकी वजह यह है कि अमेरिका का सबसे बड़ा चैलेंज इस वक्त अगर देखा जाए तो वो चाइना है, और उन्हें पता है, और इंडियन ओशन के अंदर उन्हें पता है ताइवान, यूक्रेन के बाद अगला जो होगा, जो युद्ध का मैदान जो होगा सजेगा, वो यूक्रेन होगा। और उसमें अमेरिका इस वक्त ज्यादा से ज्यादा रिलाई कर रहा है भारत पे, आ, उनकी इंडिया इंडियन ओशन में उनकी सपोर्ट के लिए, आ, और ये सब चीजें। तो उस उस हवाले से देखा जाए तो India is is a is a big partner in in the in that China issue.
लेकिन अगर ये देखा जाए कि यहाँ पे पूरा अमेरिका भारत की इंडिपेंडेंस को मनाएगा तो वो मेरे ख्याल में जरा जरूरत से ज्यादा हो जाएगा, एग्जैजुरेशन हो जाएगी। लेकिन इस वक्त अगर देखा जाए तो भारत और अमेरिका के relationship at the maximum, at the highest.
ठीक है, इसका मतलब कहीं ना कहीं इस खबर में ऑथेंटिसिटी है, कहीं ना कहीं इस खबर में हकीकत मौजूद है। सर आपने बोला कि इस टाइम रिलेशन इंडिया और यू एस के बहुत मजबूत है, बहुत ज्यादा पार्टनरशिप चल रही है, तो अगर पास्ट की बात करें, नाइनटीन सिक्सटी फाइव की बात करें, जंग की बात करें, तो पूरी दुनिया को पता है कि pakistan को यू एस ने सपोर्ट किया। सेवेंटी वन में भी हम इंतजार करते रहे कि यू एस की तरफ से हमें एड आ रही है, हमें हेल्प आ रही है, खासतौर पर वारशिप का पूरी दुनिया को पता है। हमारे भी तो रिलेशन बेहतर रहे, हम तो यहाँ पे कहते रहे कि जो करवा रहा है अमेरिका करवा रहा है, आज हमें बिल्कुल इग्नोर किया जा रहा है। और इंडिया के साथ जिस तरीके से, मैं ये कहूंगा, मतलब शायद ये वर्ड बेहतर ना हो कि चापलूसी टाइप यू एस की तरफ से की जा रही है या नजर आ रही है रिलेशन बेहतर करने के लिए।
देखिए, आपकी बिल्कुल आपने बड़े सही तरीके से बताया कि माजी के अंदर, जो कि मेरे ख्याल में गलत था, आपने सारे एग्स अपने एक बास्केट में रखे थे अमेरिका के, और आप हर चीज में उनके साथ you were very dependent dependent on them. उसमें उनकी आर्मी की सपोर्ट, बल्कि सबसे अगर इसके माजी में जाए इससे भी पहले तो हमारे जो पहले वजीर आजम थे लियाकत अली खान साहब, उन्होंने अमेरिका का दौरा किया इंस्टेड ऑफ मास्को जाते। उस वक्त चाइना खुद बड़ा कमजोर था, चाइना के साथ पार्टनरशिप नहीं हो सकती थी। बल्कि आपने आपको पता होगा, थोड़ा आगे चलें तो अमेरिका चाइना रिलेशनशिप की बुनियाद जो है वो अमेरिका pakistan ने रखी। हेनरी कैसिंजर को लेकर ये चाइना गए, चाइना वाज उस वक्त बहुत वीक था। लेकिन आपने हमेशा, अगर मुझे ये इजाजत दें, ये गिला रहा है pakistan से कि उन्होंने कभी भी फॉरेन पॉलिसी को जस्ट उन्होंने फॉरेन पॉलिसी रखी ही नहीं, उसको जस्टिफाई करना तो बहुत दूर की बात है। इस वक्त आपकी फॉरेन पॉलिसी ये है कि जहां से आपको पैसे मिलते हैं आप उसके साथ होते हैं। अगर आपको I am F पैसे दे दे तो आप I am F के साथ हैं, अगर सी पैक वाले आपको पैसे दिखा दें तो आप सी पैक वालों के साथ हैं। और ये ज्यादती है मेरे ख्याल में। हालांकि जो pakistan का जो लोकेशन है, आपके बॉर्डर जिन मुल्कों के साथ मिलते हैं, आपकी location itself is a very important thing on international arena. और अगर आप देखें कभी pakistan को कि एक छोटा सा मुल्क होने की के बावजूद आपको समुद्र से भी एक्सेस है, आप लैंड लॉक कंट्री नहीं है। आप देखें तो सारा साल चार मौसम रहते हैं, आपके हाईएस्ट पीक्स भी मौजूद हैं, बर्फ भी मौजूद है, पहाड़ भी मौजूद हैं, रेगिस्तान भी मौजूद है, पथरीले पहाड़ भी बलूचिस्तान के मौजूद हैं, एग्रीकल्चर भी मौजूद है। अगर आपके पास मौजूद नहीं है तो सिर्फ नेशनलिज्म नहीं है, अगर नहीं है तो पाकिस्तानियत नहीं है। बाकी आपको हर चीज आपके पास है। आप कभी अपनी मादनियात बेचने की कोशिश करते हैं लोगों को, कभी आप हम आप बॉर्डर बेचते हैं अपने अफगानिस्तान में डॉलर बनाने के लिए, आपने सारा pakistan तबाह कर दिया। आज आप, आप वो आपके दुश्मन हैं, आज वो आपकी शक्ल नहीं देखना चाहते। आप आज आज आपके घर में घुस घुस के वो मार रहे हैं। आ, मैं पिछले हफ्ते मैं कंडेम करूंगा वंस अगेन जिस तरीके से सत्तर माओं के बच्चे जो हैं वो मारे गए के पी के के अंदर मौलाना फजलुर रहमान के जलसे में हमारे आर्मी चीफ साहब ने जाके कहा कि अफगानिस्तान दोहा एग्रीमेंट की खिलाफ वर्जी कर रहा है। वो दोहा एग्रीमेंट उन्होंने अमेरिका के साथ उनको उनको गारंटियां दी थी, आपको गारंटियां नहीं दी थी। आपको वो बिल्कुल छोड़ के जा चुके हैं। आप इस वक्त वो अगर दुनिया से डील कर रहे हैं तो कतर के जरिए करते हैं, और बड़े अरसे के साथ उन्होंने आपके ऊपर अदम एतमाद जो है वो उसका इजहार किया था। लेकिन मेरे ख्याल में अब टाइम हैज कम अप कि आप खुदारा इससे आगे मजीद ना जाएं, pakistani बनने की कोशिश करें, pakistan के बारे में सीरियस हों। It's a beautiful country. इस चौदह अगस्त को आप कभी आप सोचें कि लोगों ने किस तरह कुर्बानियां देकर ये मुल्क बनाया था, लेकिन आप इसको जस्टिफाई नहीं कर रहे हैं। हर pakistani के ऊपर जिम्मेदारी है कि वो कोशिश करे कि कुछ ना बने, बिल्कुल ना पी टी आई बने कभी, ना नून लीग बने, ना पीपल्स पार्टी बने, ना शिया बने, ना सुन्नी बने। कोशिश करे कि चौदह अगस्त वाले दिन वो pakistani बन जाए।
pakistani बने, और सिर्फ चौदह अगस्त को नहीं, पूरे पूरे साल ऐसा ही होना चाहिए।
हर साल होना चाहिए। लेकिन इस चौदह अगस्त पे चौधरी साहब मैं कहूंगा कि अहद करें कि हमने pakistan बचाना है, pakistan के लिए जाना है। ये ये शख्सी इबादतें छोड़ दें, ये मुर्शिदों वाली बातें छोड़ दें, pakistan की बात करें।
बिल्कुल
अब इससे आगे मजीद आपके पास गुंजाइश नहीं है। वो तारिक अजीज साहब कहते थे अपने नीलाम घर के प्रोग्राम में कि गलती गुंजाइश नहीं था, अब इसके पास गलती की गुंजाइश।
ठीक है। और और सर ये बात तो मैं, मेरी इंडियंस के साथ बात होती है, मेरी जो प्रोग्राम है india में बहुत ज्यादा देखा जाता है, लोग comment करते हैं, और ये बात मैं ओपनली कहूंगा कि india वाले भी कभी pakistan का मेरे ख्याल से ऐसा नुकसान नहीं चाहते। वो तो कहते हैं कि आप यूनिटी दिखाओ, वो तो कहते हैं कि आप अपने अंदर नेशनलिज्म लेके आओ, आप pakistan फर्स्ट को रखो, नेशन फर्स्ट को रखो। वो तो खुद हमें ये चीजें एडवाइस करते हैं। इन चीजों की तरफ इस इसके ऊपर मुद्दे की तरफ भी आएंगे, लेकिन जो आपने बोला pakistan में किसी चीज की कमी नहीं है, आपने बहुत सी चीजों के नाम लिए, एक चीज का आपने नाम मिस किया, जज्बा की भी कमी नहीं है, जो कि हमें मतलब जिससे भी पूछेंगे pakistan में कौन सी ऐसी चीज है तो वो कहते हैं जज्बा बहुत ज्यादा है। <laughs>
चौधरी साहब मैं डिसएग्री करूंगा, उस जज्बे से रोटियां नहीं मिलती, उस जज्बे से तरक्की नहीं होती। जज्बा या तो फिर करके दिखाएं। मैं अफसोस के साथ ये कहूंगा कि मैं भी pakistani हूं, उसी मुल्क से आया हूं। एक खालिस दूध का गिलास pakistan में से नहीं ढूंढा जा सकता इस वक्त। आपके हालात ये हैं। आप कहते हैं जी के कि आपके वजीर आजम और आपकी असम्बलियां सारे ईमानदार हो जाएं, लेकिन आपका एक मजदूर जो है, जो एक दिन का काम होता है वो तीन दिन में करता है। फ्रूट बेचने वाला भी फ्रॉड लगा रहा है, फकीर तक आपके फ्रॉड लगा रहे हैं, हर बंदा। pakistan के अंदर आपने शराफत प्रमोट करना छोड़ दिया, अफसोस के साथ, अफसोस के साथ। हर बंदा दिहाड़ी लगा रहा है, हर बंदा एक दूसरे का खून चूस रहा है। ना ये इस्लाम इजाजत देता है, ना pakistan का जज्बा इजाजत देता है। जज्बा दिखाना है तो एज ए सोसाइटी, मुझे रिजवाना का जज्बा बताएं, उसको इंसाफ मिलेगा यहां से? मुझे कोई उम्मीद नहीं है उसका।
जज्बा तो टेक्नोलॉजी में दिखाया जाए, टेक्नोलॉजी में जज्बा दिखाए।
आपके आपके अंदर हकीकत मैं कह उन्होंने, मैं आज आप बहसीत कौम चाहिए था आपके जज, उस जज साहब से क्वेश्चन करें जिन्होंने उनको बेल बिफोर अरेस्ट दी है उनकी बीवी, और आपके दस हजार जो रूलिंग एलीट है उनके हर एक घर के अंदर पांच पांच रिजवाना बैठ के pakistan के लिए बददुआएं मांग रही हैं। आप किस तरह के जज्बे की बात करें? अगर जज्बा होता तो छिहत्तर साल में आप जिस हालत में पहुंचे हैं तो वो जज्बा किधर है आज? वो जज्बा दिखाए ना, pakistan बचाएं। मेरा ये रिक्वेस्ट होगी पच्चीस करोड़ पाकिस्तानियों से कि अगर आपके पास जज्बा है तो आप pakistan को बचाएं। आप आप बजाय ये पार्टीबाजी करें, आप बजाय आप एक दूसरे को आप नीचा दिखाएं, pakistan के झंडे को पकड़ें आप। मुझे दुख के साथ मैं ये कहूंगा कि कल ब्रेडफोर्ड यू के के अंदर उन्होंने you council general के ऊपर से आके pakistan का झंडा उतार के पी टी आई का झंडा लगाया। इजाजत देता है आपको ये pakistan? मैं कहता हूं इस तरह के इस तरह के पचहत्तर हजार पी टी आई कुर्बान pakistan की नजर पर, जिन्होंने लोगों ने अपनी माओ बहनों की कुर्बानियां दे दे के ये कंट्री बनाया। मैं कहता हूं उन लोगों को शर्म आनी चाहिए, ये क्या किया उन्होंने ब्रेडफोर्ड के अंदर, और सख्ती के साथ डील करना चाहिए उनको।
दरअसल दरअसल वो जो पहला फ्लैग था वो पुराने pakistan का था, अभी नए pakistan का उन्होंने लगाया, शायद उन्होंने इस कंसेप्ट।
नया pakistan नया pakistan का फ्लैग जो है पी टी आई वाला को उनका उनका ट्रेडमार्क है वो। मैं इजाजत इस चीज की नहीं दूंगा। मैं pakistani हूं, मुझे pakistani होने पे फख्र है, लेकिन मैं किसी को इजाजत नहीं दूंगा कि pakistan के झंडे के ऊपर पी टी आई के झंडों को फौकियत दी जाए। सवाल ही नहीं पैदा होता। वो सिर्फ एक झंडे एक शख्स को रिप्रेजेंट करता है, ये पच्चीस करोड़ लोगों को रिप्रेजेंट करता है, ये पाकिस्तानियों की कुर्बानियों को रिप्रेजेंट करता है।
डेफिनेटली
पी टी आई का झंडा किस चीज को रिप्रेजेंट करता है? उस्मान बुजदार को रिप्रेजेंट करता है, फराह गोगी को रिप्रेजेंट करता है। आप कैसी, ये, ये तो सवाल ही नहीं पैदा होता कि लोग इसको बर्दाश्त करें।
बिल्कुल
मैं मैं इसको कंडेम करूंगा। ज्यादती की है कि हमारी अगली जनरेशन को आप इस हद तक ले गए हैं कि वो कहते हैं कि पी टी आई नहीं तो कुछ भी नहीं, पी टी आई नहीं तो pakistan नहीं, इमरान खान नहीं तो pakistan नहीं। ये कैसी बातें करते हैं?
ऐसे ही है।
pakistani बनो, खुदा रे खुदारा pakistan बचाओ। ये ये मादरे मिल्लत है, ये माँ है तुम्हारी। ये खुदा नहीं, अगर pakistan नहीं है, pakistan खुशहाल नहीं है, तो आप किसी काम के नहीं हो। आप ना दुनिया के हो, ना दुनिया के हो, ना आखिरत के हो। आपकी मेरी शनाख्त pakistan.
Definitely sir, Pakistan first policy रखेंगे हम, Pakistan फर्स्ट पॉलिसी रखेंगे तो ही हम भी बचेंगे और pakistan भी बचेगा। अदरवाइज हमारी भी जो रिस्पेक्ट पूरी दुनिया में है वो सबके सामने है और pakistan की भी जो वैल्यू है, रिस्पेक्ट है, वो सबके सामने है। सर अगर बात करें यू एस की, जिस जिस टॉपिक पे हम डिस्कस कर रहे थे, अभी कुछ ही दिन पहले हमने देखा कि यू एस और pakistan की डील हुई है, सिक्योरिटी पैक्ट के ऊपर बात की गई है, लेकिन pakistan के साथ जो डील की जाती है वो चोरी छुपे की जाती है, कोशिश की जाती है वो खबरों में ना आए। india के साथ जो वो डील करते हैं वो पूरी दुनिया को दिखाते हैं, india के साथ वो इंटरनेशनल लेवल पे जो रिलेशन रखना चाहते हैं वो दिखाना चाहते हैं कि भाई हमारे तो india के साथ बहुत अच्छे रिलेशन है।
देखें, उसमें मैं जो सब बताना चाहता हूँ, इस वक्त आप america के लिए इररेलेवेंट हो चुके हैं। जब से वो काबुल से गए हैं, बड़े जलीलो ख्वार होकर गए हैं अफगानिस्तान से।
और बल्कि उनको गिले शिकवे हैं आपसे कि आपका हर हाल, आप डबल गेम का और शिकवे थे उनको कि आपकी वजह से हम वहां से जलील होकर निकले हैं।
डबल गेम।
दूसरा मैं ये बताना चाहूंगा, इस वक्त अमेरिका जो आपका थोड़ा बहुत साथ देता है दो चार चीजों की वजह से। एक तो आपने जो उन दुनिया को बता रखा है कि वो आर एटॉमिक पावर, तो उस वजह से वो आपको ना जिंदा रखना चाहते हैं, ना मारते हैं, ना जिंदा रखते हैं। दूसरा मैंने आपको बताया था कि इस वक्त भारत का इतना ज्यादा इन्फ्लुएंस है वॉशिंगटन डी सी के अंदर कि वो कभी भी किसी कीमत पर भी उनको नाराज करके आपके साथ रिलेशनशिप नहीं रखना चाहेंगे। और दूसरा, अगर देखें आप एक मिनट के लिए अमेरिकन बन के जरा सोचें, आप आप, आप उनको क्या ऑफर कर सकते हैं? What you have to offer? आपको खरीदने के लिए आपके पास पैसे नहीं है, एक्सपोर्ट करने के लिए प्रोडक्ट नहीं है, दुनिया के लिए आप एक लाइबिलिटी बन चुके हैं क्योंकि दहशतगर्दी पिछले साल दो सौ चौसठ हमले आपके pakistan के अंदर हुए हैं, टी टी पी वालों ने या दूसरे दूसरे दहशतगर्दों ने किए, तो आप एक लाइबिलिटी बन चुके हैं। आपके वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने खुद फरमाया था कि दुनिया के सदूर मेरे फोन नहीं उठाते कि उन्हें पता ये पैसे मांगे। तो ये अगर आपके हालात हों तो दुनिया आपसे छुप कर भी आपसे जो करती है, मैं समझता हूं ये भी मेहरबानी है उनकी, वरना इस वक्त you are become irrelevant.
और सर,
आप जहां जाते हैं, कभी आपका पी आई ए का जहाज पकड़ लिया जाता है कि पेट्रोल के पैसे नहीं दिए, कभी आपको आप गैस के लिए कंपनियों से टेंडर मांगते हैं तो इंटरनेशनल कंपनियां टेंडर ही नहीं देती, उन्हें पता आपके पास पैसे ही नहीं है। तो आप, मेरा मकसद है मैं अब कहां से शुरू करूं कहां खत्म करूं, मुझे कुछ समझ नहीं आती, लेकिन पच्चीस करोड़ लोगों की या तो आंखें बंद हो चुकी हैं, कान बंद हो चुके हैं, मेरे कोई सोच कोई सो, ना सोच रहे हैं, ना देख रहे हैं, ना मुस्तकबिल के बारे में कोई बात कर रहे हैं, ना कोई प्लानिंग कर रहे हैं। इस वक्त एक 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 शोर है, हंगामा है, इलेक्शन इलेक्शन इलेक्शन। किसी पार्टी ने अभी तक आपको इकोनॉमिक रोड मैप दिया है कि हम अगर इलेक्शन जीतेंगे तो हम ये रिफॉर्म्स करेंगे, हम इस तरह इंडस्ट्री लगाएंगे, हम इस तरह बच्चों को तालीम देंगे, इस तरीके से हम डिजिटल pakistan बनाएंगे? अगर किसी ने रोड मैप नहीं दिया तो फिर इलेक्शन कराने की क्या जरूरत है आपको? यही टूटी फूटी हुकूमतें, यही इलेक्टेबल जो है मुख्तलिफ पार्टियां बदल के फिर इस्लामाबाद पहुंच जाएंगे, फिर एक दूसरे का, फिर pakistan का खून चूसेंगे। या तो कोई नई चीज बताएं मुझे, इन पार्टियों ने आपको कोई नया ख्वाब दिखाया हो।
सर उसका उसकी रीजन ये है ना, आपने बोला कोई रोड मैप, कोई रिफॉर्म्स के बारे में बात की, कोई टेक्नोलॉजी के हवाले से बात की। शायद इशू ये है कि हमारे पाकिस्तानियों को रोड मैप का मतलब नहीं पता, वो जी टी रोड को जानते हैं, रोड मैप का मतलब नहीं पता, वो रिफॉर्म्स का मतलब नहीं पता, वो गुर्बत मतलब गुर्बत खत्म हो जाए बस ये चीज जानते हैं। आपने टेक्नोलॉजी की अगर बात करें वो ये नहीं जानते, वो बस ये कहते हैं कि हमारे घर में टेक्नोलॉजी मतलब बिजली आनी चाहिए। हमारी सोच को लिमिटाइज कर दिया गया है, मतलब एक महदूद हद तक ही हम सोचते हैं। दुनिया जिस तरीके से चल रही है वहां तक तो हम सोच ही नहीं पा रहे।
नहीं, उसमें मैं थोड़ा सा डिसएग्री करूंगा चौधरी साहब। उसकी वजह यह है कि हर बच्चे के हाथ के अंदर स्मार्टफोन है, सारा दिन टिकटॉक करता है, सारा दिन ट्वीटें देखता है।
सिर्फ चलता ही टिकटॉक है ना, इश्यू ये है कि टिकटॉक से आगे हम कुछ नहीं देखते।
नहीं नहीं देखें, एक पूरी नहीं चौधरी साहब, एक पार्टी जो है वो पूरी ट्विटर के ट्वीट के ऊपर खड़ी है, ट्विटरों के ऊपर। उसकी प्रैक्टिकल कोई उसके कोई वजूद ही नहीं है, सिर्फ ट्विटरों पे चल रही। हर बच्चे बच्चे को पता है कि बॉलीवुड के गानों पे नाचना किस तरह है। हर बच्चे बच्चे को सारा कुछ पता है कि हमें लूट कौन रहा है। आज पूछे सबको पता है करप्शन कौन कर रहा है, लेकिन अपने मुस्तकबिल के बारे में खुद क्यों नहीं सोच रहे? सबसे बड़ा आलमिया ये है। अच्छा, फिर दूसरा मुझे ये बताएं कि बच्चे आपका जो थोड़ा सा पढ़ता है फौरन बाहर भाग जाता है, और जो नहीं पढ़ पाता वो डंकियां लगा के कल फिर इटली के अंदर एक और किश्ती डूबी है, पैंतालीस बंदे फिर उसमें डूब गए। आप ये ना बताएं कि लोगों को शऊर नहीं है, लोग भाग रहे हैं इस मुसीबत से, इसमें कोई शक नहीं है। जो थोड़ा सा पढ़ता है, कोई वेल्डिंग भी कर सकता है, जो गाड़ी चला सकता है, वो भी सऊदी अरब या दुबई भाग जाता है। जो पीछे लोग बचे हैं उनके हालात ही कोई नहीं है।
ऐसे ही
जो बच्चा पैदल चल सकता, भाग सकता है, वो पैदल भाग के तुर्की जा रहा है, वहां से डंकियां लगा के समुद्र में डूब रहा है। ये लोग, ये ये अजाब, इससे मैं समझता हूं सिर्फ एक वजह है जो मैं बता, दो किस्म के ब्रिटिश लोगों के एजेंट हैं, एक जिनको वो जमीनें देकर गए थे और दूसरे लोअर मिडिल क्लास के बच्चे जो सी एस एस कर लेते हैं वो भी अपने आप को ब्रिटिश समझना शुरू कर देते हैं, वो भी गोरा बन जाते हैं। कुछ वो, वो गोरा गोरा बन के लोगों के खून चूसते हैं, लोगों के ख्वाब जो है वो रोनते हैं।
ऐसे ही
फिर वो जब अठारहवें उन्नीसवें ग्रेड पे आता है, उसको सरकारी खर्चे पर इंग्लैंड या America पढ़ने भेजा जाता है, वो जिस्मानी तौर पर pakistan चला जाता है, दिल और दिमाग यहाँ छोड़ जाता है। वो यहाँ पे प्रॉपर्टियों पे निशानियां लगा जाता है कि मैं pakistan जाऊंगा, लोगों का खून चूसूंगा और ये मकान खरीदूंगा। फिर आप लोगों को वो डॉलरों और पाउंडों की शक्ल में देखता है। ये दो किस्म के ब्रिटिश लोग हैं, जो जमींदार थे, जो ब्रिटिश के ब्रिटिश लोगों के एजेंट थे, जिनके बच्चे एसी एचिसन में पढ़ते हैं, फिर बाद में आके आपके ऊपर हुक्मरानी करते हैं। और दूसरे मैंने आपको बता दिया, ये सी एस एस वाले, ये पी सी एस करने वाले, ये सारे, ये फिर जिस तरह जी जी
ठीक है सर, लेकिन जी जी सर, इधर सवाल ये पैदा होता है, हमें ये कहा जाता है कि भाई india के साथ कंपैरिजन ना करो। नो डाउट अब कंपैरिजन बनता नहीं है, लेकिन सीखा जरूर जा सकता है। तो अगर सीखने की बात करें, यही सिस्टम तो india में भी मौजूद था, गोरे यही सिस्टम india में छोड़ के गए, pakistan में भी छोड़ के गए। यहाँ पे अगर सी एस एस है, वहां पे भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम है, I S अगर उनकी बात की जाए तो वो जो है वो किस तरीके से इस सिस्टम से निकले, वो किस तरीके से अपने आप को आगे लेके आए और उन्हें पता चला कि नहीं भाई हम हैं इंडियन और हमने ही अप, अप, अपने कंट्री को आगे लेके जाना है। हमारी सोच आज भी चलती है तो वो यू एस से चलती है, गोरों की तरफ से चलती है। इवन हमारे यहाँ पे जो पेपर्स मौजूद होते हैं, हमारे यहाँ पे जो उनसे ऑफिस के अंदर जो सिस्टम होता है वो सारा गोरे का बनाया हुआ सिस्टम आज भी चल रहा है, लेकिन उन्होंने तो चेंज कर लिया।
देखिए, उसके उसका एक, एक, एक इस पे एक पूरी किताब लिखी जा सकती है चौधरी साहब अगर देखा जाए, लेकिन इसको नाइनटीन फोर्टी सेवन से शुरू करना पड़ेगा कि एक तो नेहरू ने उनकी फाउंडेशन बहुत स्ट्रांग रखी, फिर किस तरीके से उसने सेपरेशन ऑफ पावर, किस तरीके से उसने आर्मी को एक अपने हदूद में रखा और और, और डेमोक्रेसी को किस तरीके से चलाया गया।
हम्म।
वहां करप्शन वहां भी मौजूद है और करप्शन जो है ह्यूमन इंस्टिंक्ट्स का एक हिस्सा है। जब भी इंसान को अपॉर्चुनिटी मिलेगी वो चोरी करेगा, सामने कोई चीज पड़ी होगी उठा लेगा वो, इसे इसे ह्यूमन इंस्टिंक्ट है। लेकिन इसमें बैलेंस होना जरूरी है। एक तो सबसे बड़ी बात यह है कि वहां पे जमहूरियत का पहिया कभी रुका ही नहीं है, और दूसरा हाइब्रिड सिस्टम्स नहीं है, और तीसरा अभी सबसे बड़ा तड़का जो लगाया गया है वो नेशनलिज्म का है। वो मोदी साहब ने टीका लगाया है, उन्होंने प्राइड दी है उनको। जब प्राइड आ जाती है, लोग अपने मुल्क से मोहब्बत शुरू कर देते हैं, तो वो वो मुल्क राइज करना शुरू कर देते हैं।
बिल्कुल
तो हमारे अंदर यही प्रॉब्लम है कि मैं अब उसकी एक छोटी सी मिसाल दूंगा कि अभी यहाँ पे टेस्ला के नए सी एफ ओ आए, वह वह तनेजा उनका नाम है।
ठीक है। जी जी।
बल्कि मैं यहाँ पे ये बताना चाहूंगा, ये तनेजा फैमिली के बारे में मेरी काफी research है। ये झेलम और गुजरात जो हमारा pakistan है, इनका इनका ज्यादा सब ज्यादा का रिलेशनशिप वहां से।
अच्छा।
ये सी एफ ओ नए बने हैं और इससे कुछ अरसा पहले इसी टेस्ला कंपनी के पहले प्रीत आहूजा थे, और आहूजा लास्ट नेम भी
ठीक। मैं मैं यहाँ पे आपकी बात काटूंगा। आपने ये जो खबर बता दी है तनेजा फैमिली के बारे में कि वो जेहलम और गुजरात से बिलोंग करते थे, ये ना हो कि कल हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया पे चल रहा हो कि भाई वो जो बना है सी एफ ओ बना है वो pakistani रीजन है, क्योंकि हमने पास में पास में देखा है प्राइम मिनिस्टर जो यू के के प्राइम मिनिस्टर बने, यहाँ पे खबर चली कि वो pakistani.
नहीं, उस पर रिसर्च नहीं, उस पर रिसर्च नहीं, उस पर हाँ गुजरांवाला से, हाँ वो गुजरांवाला से थे, गुजरांवाला से उनके एंसेस्टर्स अफ्रीका से गए और अफ्रीका से शिफ्ट होकर वो बरतानिया गए।
जी जी।
हमें फख्र होना चाहिए, इसमें कोई शक नहीं। मैं आपको बिल्कुल ये तनेजा साहब पे मुझे फख्र है, मुझे मुझे प्रीत जो आहूजा थे उन पे भी फख्र है, इसमें कोई शक नहीं है।
जबरदस्त।
मेरे यहाँ पे दोस्त हैं कई जो आहूजे हैं, सलूजे हैं, तनेजे हैं, मैं जानता हूं, इसीलिए मुझे पता है कि उनका ओरिजिन क्या है। लेकिन मुझे ये बताएं, अब वो यहां से गए हैं, बॉर्डर से उधर गए हैं तो तरक्कियों पर हैं, जो बॉर्डर से इधर के हैं वो सारे सोए पड़े हैं। अब उसमें बताता हूं कि मोदी साहब ने उनको प्राइड दी है, मोदी साहब ने नेशनलिज्म दिया है। यहां पे हमारे बच्चे जो है अमेरिकन pakistani जो जहां के बॉर्न है, ज्यादातर को जब मैं कई दफा पूछता हूं कि बेटा जी आप कहां से हो, तो वो कहते हैं आए मैं यहां से हूं, मेरा बाप pakistan से था। वो और कई लोग मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है अपनी pakistan की शनाख्त बताने से शर्मिंदा है, वो छुपाते हैं अपने सिटीजनशिप, आप किसी को बताना कि हम pakistani. ये यहाँ पे हालात हैं इस वक्त। तो आप, क्योंकि मैं खुद इस पे बड़ी research कर रहा हूं कि क्या वजह है कि हमारे बच्चे भी उन्हीं स्कूलों में जा रहे हैं जहां या फर्स्ट जनरेशन इनके जो सेकंड जनरेशन इंडियंस पढ़ रहे हैं, हमारे बच्चे भी वहीं जा रहे हैं उन्हीं स्कूलों में। क्या वजह है हमारे गुम हो गए हैं, किधर चले गए, भाग गए हैं, किधर गए हैं ये? लेकिन उसमें मैं ये देख रहा हूं कि किसी जगह पे नजर नहीं आ रहे। इस वक्त अगर देखा जाए तो व्हाइट हाउस का स्पीच राइटर भी इंडियन है, तीन सौ के करीब उनकी पॉलिसी रिलेटेड अपॉइंटमेंट्स हैं।
इस व्हाइट हाउस में। हमारे किधर गए? हमारे भी कई कहते थे, तस्वीरें कई लोगों की हैं बाइडन के साथ, कई हिलरी के रिश्तेदार बने पड़े हैं, लेकिन तस्वीरों से आगे क्यों नहीं जा रही है? क्या बात है, नजर नहीं आ रही। लेकिन एक तो उसमें रुकावट जरूर है।
तो सर यहाँ पे मैं बिल्कुल खुले दिल से आपको अप्रिशिएट करना चाहूंगा कि जिस तरीके से आप भी वहां की पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व हैं और आपकी भी ना सिर्फ फोटोज हैं बल्कि प्रैक्टिकली जब आपके बारे में कोई सर्च करता है, नाम देखता है, नाम लिखता है गूगल पे, तो बहुत एक हिस्ट्री नजर आती है। और आप जिस तरीके से आज भी pakistan के लिए दर्द रखते हैं, pakistan के लिए बात करते हैं, ये मैं मैं समझता हूं कि अगर ऐसे pakistani pakistan में भी मौजूद हों तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं बेहतरी आ सकती है। सर मैं आपको सलूट करता हूं इस मामले पे।
Thank you so much, और मैं करता रहूंगा। उसकी वजह यह है चौधरी साहब, मैं दस मील से मुझे देखा जाए तो मैं pakistani नजर आता हूं, मैं pakistani रहना पसंद करूंगा। मेरी प्राइड है, मैं अपने लास्ट नेम को हमेशा साथ लिखता हूं। मैं मुझे यहाँ पे मेरे कई अभी तक टाइटल हैं जो अभी तक अभी तक किसी pakistani और किसी मुसलमान ने नहीं क्रॉस किए। मैं और मेरी दुआ है कि इन the future में लोग आए, क्रॉस करें इन चीजों को, मैं मैं ये चाहूंगा। लेकिन ये उसमें और दूसरा चौधरी साहब, एक और खास कर बात बताता हूं, मैंने कई pakistani देखे हैं उर्दू बोलना वो समझते हैं हमारी इंसल्ट है, पंजाबी तो बहुत दूर की बात। मैं आज तक मैं मैं पंजाबी बोलने, मैं यकीन करें कि उर्दू इसलिए बोल रहा हूं कि मैं आपके ऑडियंस सारी उर्दू समझती है, वरना मेरी मेरा first choice of language is Punjabi.
बिल्कुल
मैं पंजाबी बोलता हूँ, मेरा प्राइड है उसके अंदर।
ठीक है। ਤੇ ਸਰ ਨੈਕਸਟ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅਸੀਂ ਨੈਕਸਟ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ ਰੱਖਾਂਗੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਵੀ ਕਾਫੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਸਮਝੀ ਜਾਂਦੀ
और मेरा लास्ट नेम ਚਾਹੀਦਾ, ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸਾਡੇ ਬਿਲਕੁਲ ਸਮਝ ਜਾ। ਔਰ ਨਾਲੇ ਉਰਦੂ ਤੇ ਸਾਡੀ ਹਿੰਦੀ ਨਾਲ ਮਿਲਦੀ ਜੁਲਦੀ, ਸੇਮ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਬੜੀਆਂ, ਔਰ ਸਬ ਕੰਟੀਨੈਂਟ 'ਚ ਅਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹਾਂ, ਸਬ ਕੰਟੀਨੈਂਟ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਤੇ why not?
ਹੈ। ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ,
ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਕਿ ਸਾਡੇ 'ਚ ਇੱਥੇ ਐਸੇ ਕੰਪਲੈਕਸਿਸ ਪਾ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਨੇ America ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੁਸੀਂ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ, ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਪਾਸ਼ ਏਰੀਏ 'ਚ ਤੁਰ ਜਾਓ, ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਬੰਦੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੇ, ਇਹ ਤਾਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹਾਂ
ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਉੱਥੇ ਵੀ ਪੰਜਾਬੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲੀ ਜਾਂਦੀ। ਪੰਜਾਬ ਈਵਨ ਕੋਈ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲੇ, ਕੋਈ ਬੋਲੇ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬੇਟਾ ਨਹੀਂ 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 ਉਰਦੂ ਬੋਲਤੇ हैं, ये ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੇ।
ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੇ। ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ, ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ, ਐਸੇ ਫੋਬੀਆਜ਼ ਨੇ, ਐਸੇ ਫੋਬੀਆਜ਼ ਨੇ। ਮੈਂ ਪੀਆਈਏ ਤੇ ਟਰੈਵਲ ਕਰਦਾ ਸਾਂ, ਮੈਂ ਇਹ ਉਰੇ ਬ੍ਰੈਗ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਮੈਂ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕਲਾਸ 'ਚ ਜਾਣਾ ਬੜੇ ਅਰਸੇ ਤੋਂ।
ਜੀ।
ਕਸਮਨ ਗੱਲ ਜੇ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਏਅਰ ਹੋਸਟਸ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰਾਂ, ਉਹਦਾ ਸਰਵਿਸ ਦਾ ਸਟੈਂਡਰਡ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਚੇਂਜ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਉਹ ਫੌਰਨ ਕਹੇਗੀ ਤੂੰ ਟੈਕਸੀ ਚਲਾਉਣਾ, ਤੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਤ੍ਰੇਹ ਬਾਹਲੀ ਲੱਗ ਗਈ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੀ ਤੈਨੂੰ ਇੱਕ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਪੀਆਈਏ ਦੇ ਜਹਾਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਸਾਂ ਤੇ ਸੀਟ ਰਿਕਲਾਈਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰ ਰਹੀ। ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਸਿਰਫ ਇਹ ਕਿਹਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਡਮ ਮੈਂ ਜ਼ਰਾ ਸੀਟ ਵੇਖਣਾ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ। ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਅੱਗੋਂ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ, ਕਹਿੰਦੀ ਜਹਾਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਕੀ ਸਿਖਾਈ ਹੈ।
ਓਏ ਹੋਏ ਹੋਏ ਸਰ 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 ਇਹ ਬੜਾ ਸੀਰੀਅਸ ਜਿਹਾ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹੋ, ਨੋ ਡਾਊਟ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ।
ਸਿਰਫ ਮੇਰੀ ਪੰਜਾਬੀ ਜ਼ਬਾਨ ਨਾਲ। ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸਾਹਿਬ, ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਦੋ ਪੋਸਟ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ ਡਿਗਰੀਆਂ ਨੇ America America ਦੀਆਂ। ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਆਖੇ ਨਾ ਬੰਦਾ ਜੋ ਤੂੰ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਬੋਲ ਕੇ ਦੱਸ, ਮੈਂ ਚੈਲੰਜ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਮੈਂ ਤਿੰਨ ਮੇਰੇ ਕੋਈ ਟਾਪਿਕ ਰੈਂਡਮਲੀ ਹੁਣ America ਦਾ ਦਿਓ ਜਾਂ ਹਿਸਟਰੀ ਦਾ, ਤਿੰਨ ਸੌ ਗੋਰਾ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ, ਮੈਂ ਸਟੇਜ ਤੇ ਘੰਟਾ ਨਾ ਬੋਲਾਂ ਤੇ ਗੱਲ ਕਰਨਾ, ਲੇਕਿਨ ਮੇਰਾ ਪ੍ਰਾਈਡ ਹੈ ਮੇਰੀ ਜ਼ਬਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ।
डेफिनेटली सर, ਹੋਣਾ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ।
ਹਾਂ, ਹੈ ਪ੍ਰਾਈਡ, ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ।
ਲਾਸਟ ਬਸ ਵਾਈਂਡ ਅਪ ਕਰਾਂਗੇ, ਕਾਫੀ ਤੁਹਾਡਾ ਟਾਈਮ ਲਿਆ। ਲਾਸਟ ਵਿੱਚ ਇਹੀ ਪੁੱਛਾਂਗੇ ਉਰਦੂ ਵਿੱਚ ਹੀ, ਮਤਲਬ ਆਨੇ ਨੈਕਸਟ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪ੍ਰੋਪਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅਸੀਂ ਰੱਖਾਂਗੇ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ।
ਜੀ ਜੀ
अगर शहबाज शरीफ साहब की बात की जाए, अभी फिर सीट से उतरते उतरते उन्हें फिर याद आ रहा है कि हम india के साथ रिलेशन बेहतर चाहते हैं।
अब
चार पांच दिन पहले भी उन्होंने स्टेटमेंट दी, अब फिर से वो रिक्वेस्ट कर रहे हैं या फिर अपना बिल्कुल पोलाइट लहजे में, बहुत ही धीमे लहजे में वो ये कहते नजर आ रहे हैं कि जी हम चाहते हैं रिलेशन बेहतर हो। ये आखिरी दो चार दिन में ही रिलेशन बेहतर करना चाह रहे हैं और यही यही प्राइम मिनिस्टर हैं जिनके फॉरेन मिनिस्टर बिलावल भुट्टो साहब ये कह चुके हैं जाके कि मतलब बुचर ऑफ गुजरात, ये इस तरीके से, मैं वो चीजें नहीं वो दोहराना चाहता, पूरी दुनिया को पता है। तो अब इन्हें ये चीज याद आ रही है।
चौधरी साहब, इसके बारे में मैंने कई आर्टिकल पढ़े हैं इसके बारे में कि ये आखिरी चंद घंटों के अंदर ये कितनी मोहब्बत शुरू हो गई, क्या वजह है?
बिल्कुल
ये सिर्फ वेस्टर्न कंट्रीज को और I am F को दिखाने के लिए बातें हो रही हैं कि देखिए हम कितने सॉफ्ट हार्टेड हैं, हम अपनी पूरी ट्राई कर रहे हैं। ये सिर्फ इस, ये पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स हैं सारी।
ठीक है,
और ये अमन और बातें तब शुरू होगी जब तक आप एक दूसरे का इतमाद बहाल नहीं करेंगे, एक दूसरे के एतराजात को आप साफ नहीं करेंगे, तब तक ये सिलसिला नहीं होगा। ये सियासी सियासी बयान की हद तक नहीं है, क्योंकि आगे इलेक्शन भी आ रहे हैं pakistan के अंदर भी, और जाहिर है उन्होंने वो नारे शारे भी बनाने होंगे कि देखें हम तो जी हम तो हमसायों के साथ भी रिलेशनशिप करते हैं, उनके साथ भी। लेकिन ये कि इससे आगे बढ़ के जब आपके पास आप फुल ब्लूम पावर में हो, उस वक्त आप ठोस फैसले करें और तब एतमाद बहाल करें। तो और मैं यकीन करता हूँ, दो चीजें मेरी जाती तौर पर एक्सपीरियंस है, चौधरी साहब हमेशा लड़ाई झगड़ा भुखा बंदा करता है, जो रजिया बंदा होता ना भुखी लड़ाई नहीं करता। india को इस वक्त लड़ाई नहीं चाहिए, वो तरक्कियों पे जा रहे हैं, उनको उनके इस वक्त इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आ रहा है, वहां पे टेस्ला भी जा रहा है, वहां पे जेट इंजन भी बनेंगे, वहां डिफेंस भी बनेगा, वो चांद पर भी जा रहे हैं, वो दूसरा भी आई I T भी बना रहे हैं, अमेरिकन उनके पांव में फिर रहे हैं, दुनिया नीचे कर ली उन्होंने।
डेफिनेटली।
इन सर्कमस्टांसेस में कोई लड़ाई की तरफ नहीं जाता। ये this is the right time.
और वो भी pakistan के साथ लड़ाई, मतलब pakistan के साथ लड़ाई।
क्यों करेंगे वो? बिल्कुल, मैं ये बल्कि मेरी ख्वाहिश होगी, जो मैं हमेशा ये चाहता हूं, जो इस वक्त जरूरत है आपकी, आप उनसे रिलेशनशिप ठीक करें, आप उनके साथ ट्रेड एग्रीमेंट करें, आप उनके साथ तालीमी, आप उनके साथ एजुकेशन स्टूडेंट एक्सचेंज करें, आप उनके साथ टेक्नोलॉजी उनसे लर्न करें, आप उनकी चीजें यहाँ मैन्युफैक्चर करें, आप वही चीजें अफगानिस्तान में बेचें, वही चीजें ईरान में बेचें। तो ये इस तरह ये शुरू करें। आज जियो इकोनॉमिक्स का दौर है, ये जंगों का दौर नहीं है।
बिल्कुल ऐसे ही।
अब अब वो काम खत्म हो चुका है। अब लोग एक दूसरे से जंगें इकोनॉमी के जरिए करते हैं, तो इकोनॉमी बनाएं पहले। और अगर आप खुद, मेरे, मेरे ख्याल में जिस तरह आपने खुद भी फरमाया था कि अगर आप कोई चीज खुद बनाने की सलाहियत नहीं रखते तो कॉपी करने में कोई हर्ज।